एक बार लिख लो। रेशियो नहीं पढ़ाने जा रहा हूँ पर उसकी थोड़ी सी मुझे ज़रूरत है। डेटर्स टर्नओवर रेशियो, ये कहीं ना कहीं पढ़ा होगा डेटर टर्नओवर रेशियो। इसका फॉर्मूला क्या है सर? पहले फॉर्मूला और फिर उसको रीड करने की कोशिश करना। इसको वैसे डीटीआर बोलते हैं, ठीक। और फॉर्मूला होता है सेल्स मतलब क्रेडिट सेल्स और डिवाइड करते हैं एवरेज डेटर से। क्या कहना चाहता है ये रेशियो? देखो मैं ऐसे तो बड़े सारे रेशियो है, रीड करना सीखो क्या कहना चाहता है ये। मान लो ये आ गया फाइव, क्या कहना चाहता है? और सोच, और दूसरा बता रहा हूँ, और एक सेल्स और एक होता है, अगर रीड करोगे ना सेल्स डिवाइडेड बाय एसेट, इसको बोलते हैं एसेट टर्नओवर रेशियो। क्या कहना चाहता है? सुनो ध्यान से, मेरा तो ये छोटा सा रूम है और सर कितना खर्चा किया होगा, बड़े मुश्किल से लाख रुपया, ठीक है। और भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं जो मैंने कितना खर्च किया, एक लाख, और बड़े बड़े इंस्टीट्यूट है उन्होंने कितना खर्चा किया, पाँच लाख। मैंने एसेट कितना लगाया, एक लाख, उन्होंने कितना लगाया, पाँच लाख। मेरा सेल्स हो रहा है दो लाख का, उनका सेल्स हो रहा है छह लाख का, नो डाउट। बताओ किसका परफॉर्मेंस अच्छा? <laughs> नहीं, एग्जाम्पल है, हाँ, एग्जाम्पल इसको देखकर। अब ये बताओ ये कितना एसेट लगा के कितना टर्नओवर जनरेट कर रहा है, टू टाइम्स, डबल, और ये सिक्स बाई फाइव जो भी होगा वन पॉइंट टू टाइम्स। क्या सिर्फ सेल्स देखकर बता सकते हो कि यार ये इंस्टीट्यूट अच्छा चल रहा है? नहीं भैया, उसके पीछे और भी तो चीजें देखो। वही तो टर्नओवर रेशियो यही बताता है, यहाँ कितना पैसा ब्लॉक हुआ है एवरेज डेटर्स और कितना सेल्स जनरेट कर रहा, मतलब जितना डेटर्स में पैसा लगा है उससे पांच गुना ज्यादा। और दूसरी फर्म है जो सिक्स टाइम्स, जितना डेटर्स उससे सिक्स टाइम्स सेल्स जनरेट कर रहा है। कौन सा अच्छा? सिक्स वाला। मतलब रेशियो का यूज कंपैरेटिव में भी आता है डायरेक्ट। जैसे डेट इक्विटी रेशियो सुना है, वहां क्या लिखा है, टू इस टू वन।
तो ये डेट इक्विटी रेशियो देखकर तो बता सकते हो, पर जहाँ डीटीआर वाला आया ना, आपको कंपैरेटिव कभी नाम सुना है ना ऐसा कंपैरेटिव वो रेशियो में अभी मैं बहुत ज़्यादा लेक्चर इस पे नहीं दे सकता। डेटर टर्नओवर रेशियो क्या बताना चाहता है ये आपको समझ में आया। ये ज़्यादा होना चाहिए कि कम? अगर मैं रेशियो ना पढ़ाऊँ, एक रफली बात करूँ, जितने भी टर्नओवर रेशियो है, पहले रटवा देता हूँ क्योंकि आज जरूरत पड़ेगी, बाकी इस कॉन्सेप्ट, अ, रेशियो में उसमें टर्नओवर हमेशा ऊपर रहता है, ये तो सभी को पता है। फॉर्मूला बोलो, working capital turnover ratio, turnover divided, Turnover मतलब sales, sales divided by working capital, stock turnover ratio, sales upon stock, sales की जगह सीओजीएस लेंगे वो अलग बात है।
Upon working capital. Sales upon
Asset turnover ratio,
Sales upon asset.
Asset, total asset turnover ratio, sales upon total asset, working capital turnover ratio, sales upon working capital. वाह क्या रट्टा मारा हमने, बिल्कुल बेहतरीन। बाकी कल पढ़ेगा वो रेशियो में पढ़ेंगे। खैर ये बात समझ में आती है, ठीक है। अच्छा एवरेज डेटर्स निकालने का कुछ फॉर्मूला बताया था मैंने। वाह, opening plus closing average debtors. हाँ कॉस्ट ऑफ सेल्स भी लेते, मैं यहाँ सेल्स ले रहा हूँ। सेल्स वैसे तो एक्चुअल सेल्स लेते, बस हम वो ड-, जो कर रहे हैं ना, अ, क्रेडिट पॉलिसी, उसमें हम कॉस्ट ऑफ सेल्स लेते। ये फॉर्मूला दूसरा वाला लिखो, सेल्स इनटू आपने क्या बताया था, एसीपी डिवाइडेड बाय 360, ठीक है। एसीपी मतलब एवरेज कलेक्शन पीरियड। अब बस मैं थोड़ा सा फॉर्मूले के साथ छेड़छाड़ कर रहा हूँ और आपसे आंसर पूछ रहा हूँ, आप आंसर बताना। दो एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर 1, क्रेडिट सेल्स 12 लाख, ACP 45 days, DTR question mark 8 times, correct answer.
ठीक है, एट टाइम्स आ गया ना सब लोगों का। और ये तो कोई भी जानता है यार, इसको अगर एट टाइम्स तो आराम से निकलना चाहिए। Three sixty divided by A C P, तो three sixty divided by forty five कितना आ गया, एट। और कुछ बच्चे क्या कर रहे थे मालूम, पहले एवरेज डेटर्स निकालते थे, और आपने कैसे निकाला? अच्छा, आपने सबसे पहले लिखा क्रेडिट सेल्स, ऐसा क्रेडिट सेल्स, और फिर क्या लिखा? तो आपने किया कैसे? अच्छा, फॉर्मूला ये है ना, credit sales divided by average debtors, और एवरेज डेटर्स का फॉर्मूला बोलो, ये सेल्स या credit sales into ACP divided by three sixty. सच्चाई है, ये कट जाएगा तो ये घूम जाएगा ना यार, ये तो है three sixty divided by forty five. Sir इसको ऐसा करने में कोई गुनाह है क्या? नहीं है। क्या ये याद करना जरूरी है? करना है तो करो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। क्यों मालूम है? क्योंकि आईसीएआई देगा ही नहीं क्रेडिट सेल्स, बोले कर लो ठीक है तो कर, लिख लो, लिख लो ये भी फॉर्मूला। बाकी बहुत सारे नाम लूँगा मैं जब रेशियो पढ़ाऊँगा, debtors velocity, creditors velocity, stock velocity, etcetera etcetera. अगर पढ़ाया तो आप बोलो। तो ये हो गया डीटीआर। बस इतना, इतना ही पढ़ाना था, इतना ही रेशियो मुझको चाहिए। एक क्वेश्चन बनाते हैं अच्छा वाला, और ये मुझको अच्छा क्वेश्चन लगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पढ़े, पता है भूल तो नहीं गए हो ना कल जो पढ़ाया था? चलो देखते हैं।
तीस लाख रुपए का टर्नओवर है भाई। ये ये शब्द जो लिखे ना अच्छे से पढ़ना। कॉस्ट ऑफ सेल्स कितना है? अस्सी। कॉस्ट ऑफ सेल्स में वेरिएबल कॉस्ट की फिक्स, बैड डेट्स कितना है? Two percent. Cost of sales में सत्तर परसेंट है वेरिएबल कॉस्ट और तीस परसेंट है फिक्स कॉस्ट। बिल्कुल सावधानी से करना question. Required rate of return कितना है? Fifteen percent. ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो गया। और अभी हम कितने दिनों के लिए क्रेडिट देते हैं? पंद्रह दिनों के लिए। पर इसको बढ़ा के कितना करना चाहते हैं? Forty five days. इसकी वजह से जो टर्नओवर है, सेल्स है, वो कितने परसेंट से बढ़ जाएगा? बीस परसेंट। बैड डेट्स कितना हो जाएगा? हाँ मतलब तीन परसेंट, ठीक है। और it is not expected that the policy will result in, और बोले fix cost, creditor, stock work, मतलब वर्किंग कैपिटल में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर सर आता तो वो मैं बात करूँगा, एक क्वेश्चन आएगा उसमें, ठीक है। और इसके अलावा पूछ रहा है, बताओ एक साल में तीन सौ साठ दिन लेना है, बताइए कि न्यू पॉलिसी अडॉप्ट करे कि नहीं करे। पहला क्वेश्चन चल रहा है आज की क्लास का, तो साथ साथ करते हैं, चलो स्टार्ट करते हैं। कॉलम कितने हैं? पर्टिकुलर को, को गिनते ही नहीं ना हम लोग। एक पॉलिसी हो गई प्रेजेंट, एक हो प्रपोज्ड। सबसे पहले आएगा ए, तो हम इंक्रीज और यहाँ लिखा क्या जाता है? सेल्स कितना कितना? तीस लाख और तीस लाख माइनस वेरिएबल कॉस्ट, बोलो सोलह से फिक्स कॉस्ट। सच्चाई ये है कि ये तो सात बीस मुझे नहीं मालूम, मैं तो भाई उनका कहना है कि जो तीस लाख का अस्सी परसेंट है वो है सी ओ जी एस और उसका पचहत्तर परसेंट और पच्चीस परसेंट ऐसा कुछ, सत्तर परसेंट और तीस परसेंट, सात बीस। आम, समझाना भी है ना, मैं लिख रहा हूँ अभी। टू जीरो सिक्सटीन थाउजेंड। देखो सुनो, ये वेरिएबल कॉस्ट फिक्स कॉस्ट हो गया। सेल्स कितने परसेंट से बढ़ रहा है?
बीस परसेंट।
बीस परसेंट से, तो नो डाउट वेरिएबल कॉस्ट भी बीस से ही बढ़ेगा। तो सोलह लाख अस्सी हजार प्लस बीस परसेंट, हाँ इतना ही आएगा। और फिक्स कॉस्ट में तो चेंज होता ही नहीं है। हाँ पक्का पक्का भाई, कोई रोक नहीं सकता इस बात को। आपने कैसे निकाला था? तो फिर तो फिक्स कॉस्ट में चेंज आता रहा होगा।
वो तो सेवन लाख ट्वेंटी।
ठीक। तो यहाँ जो आएगा वो क्या रहेगा? गेन। तो जब से ये सोच रहा लिखूं कैसे करके <laughs> eight lakh sixty four thousand. Incremental gain में लिख ही लेते हैं टू लाख फोर थाउजेंड। अब बात क्या करें, इंक्रीमेंटल कॉस्ट। पहले वो वाला, ये वाला काम निपटा दे क्या? पहले मैंने कुछ नाम बोला था, सबसे कॉस्ट ऑफ सेल्स मतलब variable cost plus fix cost, चौबीस लाख थर्टी सिक्स। इसके बाद आ जाएगा एसीपी। अभी क्या आ गया, एवरेज डेटर्स ऑन कॉस्ट।
Cost of sales into ACP divided by 360। इधर कितना आ गया? एक lakh, three lakh forty two thousand. Opportunity cost कितना परसेंट है? कितना? Fifty one three hundred. अभी क्या है? बैड डेट्स, बैड डेट्स साठ हजार, एक लाख आठ हजार। दो तीन गलतियाँ मुझे आप लोगों से सीखने को मिली। पहला, फिक्स कॉस्ट में बाई चांस जल्दबाजी में चेंज कर दो। दूसरा, बैड डेट सेल्स पे निकलता ये आपको अच्छे से पता, लेकिन परसेंटेज भूल जाते हो कि बढ़ा, बढ़ा देगा करके, ठीक। और कलेक्शन एक्सपेंसेस, डिस्काउंट, एक्सेस कुछ नहीं। अभी क्या निकाल देते? कॉस्ट सेवेंटी फाइव थाउजेंड और one lakh nine three eighty four, ये दो लाख चौंसठ हजार है ना, तो नेट इंक्रीमेंटल गेन आ गया one seventy nine. Propose policy should be accepted. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 52।
पढ़े। दो पॉलिसी करंटली, करंटली द फर्म है एनुअल क्रेडिट सेल्स कितना दिया है, पचास lakh. Account receivable turnover ratio दे रखा फोर टाइम्स, क्या काम आएगा? एवरेज डेटर्स, एवरेज डेटर्स कैसे निकालोगे? क्रेडिट सेल्स की, क्रेडिट सेल्स की जगह मालूम है क्या करना, cost of sales divided by DTR, है ना। आगे लिखा the current level, uh, loss bad debts कितना है अभी, एक लाख पचास हजार, और ये क्या है पच्चीस परसेंट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट कितना है सत्तर परसेंट, तो फिक्स कॉस्ट कितना तीस परसेंट। तो बच्चों ने ऐसे ही किया था एग्जाम में, अब ऐसा किया, इसको सत्तर लिया, इसको तीस लिया, इधर जीरो आ गया, इधर भी जीरो आ गया, बोलते सर जीरो जीरो। ऐसा कोई रूल्स नहीं है। मैंने कहा अगर टोटल एवरेज कॉस्ट दिया है और वेरिएबल दिया तो फिक्स निकलेगा। अब सेल्स का सत्तर दिया तो तीस अगर आप वो ले लोगे तो इधर ही खत्म हो गया क्वेश्चन। आपको आप करोगे ना तो आपको समझ में आएगा, एक्चुअली आप समझ में आ रही है। फिर एग्जाम में फिर बच्चे वापस पेपर देने के बाद सर सुनो ना क्वेश्चन गलत आया था, उसमें तो शुरू में ही जीरो आ गया था। बाकी दिया होगा तो अलग बात है, सत्तर परसेंट सेलिंग प्राइस का है, ठीक है। गिवर, अ, ये इन्फॉर्मेशन है, अभी कितना है पचास लाख, फिर कितना है साठ लाख, सिक्सटी सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, और फोर टाइम्स तो ऊपर दिया था वैसे, पर फिर भी और दे दिया नीचे three times, two point four times. Bad debts दिया एक पचास, तीन लाख चार पचास, बस खत्म। नहीं बस ऐसे ही इतना ही है। वो पूछना ये चाह रहा कि कौन सी पॉलिसी अडॉप्ट करें, तो बस इतना ही क्वेश्चन है। अब बात यह है कि आप जो डेटर्स निकालोगे वो सेल्स बेसिस पे निकालोगे, ये कॉस्ट दोनों ही अलाउ है। आईसीएआई जनरली कॉस्ट बेसिस पे निकालता है, वो जो आप एवरेज डेटर्स निकालते हैं ना उसकी बात। कैसे करना चाहोगे? पहले स्टार्ट तो करो, पहला वाला तो खत्म करते। इंक्रीमेंटल गेन।
इंक्रीमेंटल कॉस्ट, इंक्रीमेंटल गेन कितना कितना है दोनों में? तीन लाख और पाँच लाख पच्चीस हजार। ठीक है, अब इंक्रीमेंटल कॉस्ट करोगे। इंक्रीमेंटल कॉस्ट में जैसे फॉर्मेट है वैसे करते जाइए। सबसे पहले आएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स, फिर आएगा एसीपी, एसीपी तो नहीं है तो डीटीआर लिख दो। डीटीआर दिखा four three two point four. Average rates कैसे आएगा? Cost of sales divided by DTR. फिर आएगा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में पहला आ रहा दो लाख अठारह हजार सात सौ पचास, फिर तीन लाख पचास हजार और फिर four nine two one double eight. देखा मेरा कैलकुलेशन, दो लाख अठारह हजार सात सौ पचास, two one eight seven five zero, four nine two one double eight. बस उसके बाद कर लो जो करना, सिंपल। बहुत ज़्यादा मुश्किल था नहीं क्वेश्चन। अच्छा बैड डेट्स भी है क्या? बैड डेट्स कर लीजिए, एक लाख पचास हज़ार, तीन लाख चार पचास। देख कर मत लिखो मेरे बोलने पर, गलत भी बोल सकता हूँ मैं। <laughs> सर
Four eight four three.
One eight seven five zero और इसका कितना आ रहा? फोर एट दो से। तो फिर कौन सा पॉलिसी है? पॉलिसी वन। तो इसमें क्या स्पेशल था? डीटीआर। पिछले वाले क्वेश्चन में क्या स्पेशल था? सीओजीएस। उसमें बोलता सत्तर परसेंट वेरिएबल, और हो सकता है कि यहाँ फंस जाओ कहीं, वैसे ऐसा कोई सिचुएशन आई नहीं।
अच्छा वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69 दिख रहा है। क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है? तो ये होमवर्क 69 ये वाला क्वेश्चन करती है, अच्छा क्वेश्चन है एक्चुअली। क्वेश्चन नंबर 79 नहीं लिखा, the present credit term of Beta limited are one by ten net thirty. Present credit term क्या चल रहा है? वन बाय टेन नेट। सारी दुनिया ये चीज जानती है, बस आपके अलावा, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है क्योंकि आपने पढ़ा नहीं है, बिजनेस में ये चलता है। हाँ अब सुनो, आपको मैं माल बेच रहा हूँ, मैंने कहा वैसे तो मैं आपको कितने दिनों के लिए उधार दे रहा हूँ, 30 दिन, पर यार कुछ लोग ऐसे होते हैं ना यार हम जल्दी पेमेंट कर देंगे। मैंने कहा उसका भी फायदा, अगर आप 10 दिनों के अंदर पेमेंट करोगे ना तो 1% हम आपको डिस्काउंट देंगे, ठीक है। तो इसका मतलब सर ये लिखकर बताए, कुछ नहीं बताएगा लिख के, इसका मतलब आपको समझना पड़ेगा, लिख लो इसका मतलब क्या। वैसे तो क्रेडिट पीरियड कितना है, 30 डेज, if payment in कितने दिन में, 10 डेज, then discount, discount मतलब कैश डिस्काउंट, खैर ट्रेड से तो हमको मतलब है ही नहीं, ट्रेड कुछ होता ही नहीं, डिस्काउंट, ठीक है। और एवरेज कलेक्शन पीरियड कितना है? अच्छा अभी सेल्स कितना है, 80 लाख, और एवरेज कलेक्शन पीरियड कितना है, 20। एवरेज कलेक्शन पीरियड 20 दिन मतलब वैसे तो 30 दिन है, ये 20 किधर से आ गया?
मतलब आप लोग हो, मैंने हाँ नहीं ऐसा नहीं है। बीस दिन में कोई करेगा क्यों बताओ? तीस दिन में कोई डिस्काउंट मिलेगा क्या? नहीं। बीस दिन में मिलेगा क्या? तो भाई बीस में क्यों दे, तीस ही में दे, जब फायदा हो ही नहीं रहा है। आप सब लोग हो जो मुझे पैसे देते हो, कोई ना कोई तो लालच में फंसेगा। मैं लालच कितने दिन का दे रहा हूँ? दस दिन। दो लोग बोलते चलो ना दस दिन में लो, और बाकी लोग कितने दिन में दे रहे हैं? तीस। तो इनका एवरेज किया तो कितना आ गया? ट्वेंटी डेज। हमारा ऑन एन एवरेज पैसा कितने दिनों के लिए ब्लॉक है? बीस। ठीक सर, और भी समझाओगे बाद में, अभी अभी थोड़ा सा। Variable cost and average total cost to sales कितना? एट पॉइंट नाइन फाइव, मतलब पचासी परसेंट और नाइन्टी फाइव परसेंट मतलब दस परसेंट क्या होगा? फिक्स कॉस्ट। ये ऐसे दे रखा तो टेंशन मत लेना है ना। कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है? टेन परसेंट। याद है एक चैप्टर हुआ था, करता था कॉस्ट ऑफ कैपिटल, उसी को आप अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोलते, मतलब सर वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। हाँ जी, अब सुनना ध्यान से। तो proportion of sales on which customer currently take discount point five, क्या कहना चाहता है ये ये वाला, ये ये जो सेंटेंस है ना, पढ़ के रीड करके बताओ ये क्या कहना चाहता
पचास परसेंट की सेल पे कस्टमर
है। आप लोग हो, आधे लोगों ने कितने दिनों के अंदर पेमेंट किया? दस, और आधे लोगों ने तीस। इसका वेटेड एवरेज करूंगा तो क्या बीस हो जाएगा? दस इंटू पॉइंट फाइव, तीस इंटू पॉइंट फाइव करोगे तो क्या और वेटेड एवरेज बीस हो जाएगा? चलो दस इंटू पॉइंट फाइव, हाँ तो इसी हिसाब से ये बीस दिन निकला है। मैं क्यों समझा रहा हूँ मालूम है? भगवान ना करे आप बहुत बुरा दिन रहा आपका पेपर के समय और ये बीस उड़ा दिया, बीस निकालोगे किस? ठीक ठीक। <laughs> चलो आगे चलते। मतलब कितने परसेंट लोगों ने डिस्काउंट अवेल किया? पचास परसेंट। टोटल सेल्स कितना है? क्या डिस्काउंट का अमाउंट बता सकते हो?
चालीस का एक
चालीस का एक परसेंट। हाँ चार लाख सही, चालीस हजार।
नहीं एक्चुअली मुझे नहीं मालूम क्या, मुझे रटा हुआ है ना। आगे बढ़ते अब बोले बीटा लिमिटेड को मजा नहीं आ रहा था, सुनो तो उन्होंने कहा यार सुनो ना यार, ये लोग जल्दी पैसे दे नहीं रहे, तो बोले चलो टू बाई टेन करते हैं, क्या ज्यादा लोग लालच में फंसेंगे? हाँ, और इसकी वजह से सेल्स भी बढ़ेगा पाँच लाख से, मतलब अस्सी से कितना हो जाएगा, एटी फाइव लैक्स। और एवरेज कलेक्शन पीरियड कितना हो गया? मतलब यार बहुत सारे लोग जल्दी जल्दी पेमेंट कर रहे होंगे। कितने परसेंट लोग जल्दी जल्दी पेमेंट कर? अस्सी परसेंट। तो अस्सी परसेंट लोगों ने कितने दिन के अंदर पेमेंट किया? दस। और बचे हुए लोगों ने बीस। तो क्या उसका वेटेड एवरेज फोर्टीन आएगा? एक बार चेक करके देख लो कैसे करोगे। दस इंटू पॉइंट एट, तीस इंटू हाँ फोर्टीन। और सर अगर नहीं आता तो फिर कैलकुलेटर बंद कर देते, वापस फोर्टीन ही मानते हैं ना। चैलेंज मत कर देना, पता लगा वाह। अगर नहीं आता ना तो वापस रख देते कैलकुलेटर, फिर अपना काम करना स्टार्ट करते, कोई मतलब नहीं। बताइए कि हमको पॉलिसी एक साल में तीन सौ साठ दिन लेना है। अगर अब इसको स्टार्ट करें तो सुनो स्टार्ट कैसे, सेल्स तो आएगा अस्सी लाख पचासी लाख, वेरिएबल भी आएगा, फिक्स भी आ जाएगा, फिक्स में ध्यान से काम करना है ना। उसके बाद आ जाएगा हमारा गेन, इंक्रीमेंटल गेन, उधर का काम हो गया। नीचे आते हैं, अ, नीचे में सबसे पहले कॉस्ट ऑफ सेल्स हो जाएगा, वेरिएबल प्लस फिक्स, और इसके अलावा क्रेडिट पीरियड आ जाएगा, कौन कौन सा लेना, बीस और फोर्टीन, उसके हिसाब से हमारा क्या निकलेगा, एवरेज इंटरेस्ट, उसके बाद अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, उसके बाद डिस्काउंट, दोनों को ऐड करेंगे। चलो अच्छा क्वेश्चन, ये, ये आईसीएआई का फेवरेट क्वेश्चन है, लिए दिए यही उठा के डालता, उसको ऐसा लगता कि ये बच्चों को वन बाई टेन समझ में नहीं आएगा। आप बनाने जा रहे हो। अ, कितना मिनट का टाइम चाहिए? नौ मिनट। एक मिनट को क्वेश्चन पढ़ने में लग गए थे। हटाओ, देखना एग्जाम में ना मेरी बहुत याद आएगी। तो नेगेटिव आ रहा है नाइन नाइन एट सिक्स। अभी भी टाइम है तीन मिनट का, ऐसा नहीं है। Policy should not adopted.
तो पहला प्रेजेंट पॉलिसी में 80 लाख, कितने परसेंट लोग डिस्काउंट अवेल कर रहे हैं? 50%। और इसका कितना परसेंट लोग है? 1%। और प्रपोज पॉलिसी में 85 लाख में से 80% लोग डिस्काउंट अवेल कर रहे हैं, पर कितना परसेंट? 2%। बस हो गया। चलो, तो क्या इस क्वेश्चन में भी हर एक क्वेश्चन जो करवा रहा हूँ ना आज अलग है, पहला क्वेश्चन दूसरा, तो हर क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन है जो आपको लास्ट डे रिवीजन करना ही पड़ेगा। Question number 54 homework, 54 homework, 69 homework. अच्छा दे दिया हूँ क्या? ये वाला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन करने जा रहे हैं। इसमें टैक्स है, अभी तक टैक्स आया नहीं था पर टैक्स है। अभी सुनो, मैं एक आपको हिंट देता हूँ सर, टैक्स का करना क्या है? कुछ भी नहीं करना है भाई। जैसे हम टैक्स है तो कुछ करना नहीं है, जैसे हम लोग करते हैं ना कि हम टैक्स निकालते हैं, हमने कहीं जैसे क्वेश्चन है इसमें आया था इंक्रीमेंटल गेन, इसको टैक्स माइनस टैक्स करके आफ्टर टैक्स कर देना।
भाई गेन होता है ना, तो गेन में क्या होता है? टैक्स, तो माइनस टैक्स कर दीजिए और सीधा निकाल लीजिए। या तो इसमें से टैक्स माइनस करके इंक्रीमेंटल गेन आफ्टर टैक्स निकाल लीजिए, या तो इंक्रीमेंटल गेन निकाल लीजिए उसमें से टैक्स माइनस कर दीजिए, और बस कॉस्ट में क्या होगा? टैक्स सेविंग्स होगा। टैक्स सेविंग्स, टैक्स सेविंग्स का क्या करना वो सोचेंगे। अल्टरनेटिव आप एक काम क्या कर सकते हैं, सुनो, टैक्स का कुछ नहीं करना, लास्ट में इसमें से गेन में से कॉस्ट माइनस कर दीजिए, जैसा चल रहा था वैसे चलने दो, और लास्ट में जो नेट इंक्रीमेंटल गेन आएगा उसमें से सीधा टैक्स माइनस करेंगे। कौन सा ज्यादा अच्छा है? ऊपर यहाँ भी करो यहाँ भी करो, लास्ट में करो ना सर, कहाँ टेंशन लगा, ऐसा कर सकते हैं। चलो कौन सा क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 64, ठीक है। The firm has current sales, बेकार का फिगर दिया है, 2564875 0। The firm unutilise capacity और सेल्स को बूस्ट करना है तो आप रिलैक्स करना चाहते हो क्रेडिट पॉलिसी। अभी प्रपोज कितना दिया है? 60 डेज, और प्रेजेंट कितना है? 45 डेज। इससे बोले बैड डेट्स बढ़ जाएगा, कितना परसेंट हो जाएगा? 1.5% की अपेक्षा 2 हो जाएगा। और सेल्स कितने परसेंट से बढ़ जाएगा? 10%। तो ये सेल्स दिया है, इसको हम 10% से बढ़ा देंगे। आगे लिखा वेरिएबल कॉस्ट कितना है? 72, तो फिक्स कॉस्ट मतलब अनुमान है ऐसा। और टैक्स का रेट दिया 35% लास्ट में। रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न काश ये प्री टैक्स देता, आफ्टर टैक्स दी, सोचेंगे। और क्रेडिट पॉलिसी को चेंज करना क्या चाहिए। पहला वाला तो निपटाते, कौन सा वाला? इंक्रीमेंटल। वो कितना टाइम में ख़त्म कर सकते हो? 2 मिनट में बोला है आपने, बदलना वहाँ 3 मिनट, 3 मिनट में तो हो ही जाएगा। चलो टाइम स्टार्ट हो गया है।
कैलकुलेटर को ध्यान से देखना लेकिन, है ना। फाइनल seven one eight one six five. Finally ये आ गया सेवन वन, बिफोर टैक्स है ये सब, है ना। अब क्या आएगा यार हमारा incremental cost, cost of sales कितना कितना है, वेरिएबल कॉस्ट ही तो लिखना है। One eight four six seven one double zero, two zero three one three eight one zero. फिर आएगा हमारा average collection period, average debtors two three zero eight seven, और ये वाला double three eight five three five.
अब प्रॉब्लम है कि आपने ये बोला था सर लास्ट में टैक्स माइनस करेंगे, पर जब मैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ले रहा हूँ तो यार वो तो आफ्टर टैक्स दिया है, दिक्कत ये है। तो सर पहले ही टैक्स माइनस इसमें से कर देते तो इधर तो टैक्स तो ऑलरेडी आफ्टर टैक्स है, तो काम हो जाता। पहले पहले समझ लो कॉन्सेप्ट, सीरियसली बोल रहा हूँ। काश ये आफ्टर टैक्स नहीं दिया होता, प्री टैक्स दिया रहता तो काम खत्म हो जाता। अब हमारे पास क्या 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 हो सकता है जरा देखते हैं। यहीं से टैक्स माइनस कर दे तो फिर इधर कुछ करना ही नहीं है। ये जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लग, निकलेगा इस पे तो आफ्टर टैक्स है ऑलरेडी, तो टेंशन ही खत्म है। दूसरा क्या है, जो आफ्टर टैक्स उसको प्री टैक्स बनाते इस रेट को, एक ये है, और फिर यहाँ हम प्रॉपर लिख लेते और फिर माइनस करने के बाद फिर टैक्स माइनस कर देंगे। ये किए है, कौन सा वाला पसंद है? प्री टैक्स, उधर जगह नहीं बचा होगा। <laughs> प्री टैक्स बना, चलो प्री टैक्स बना लेते हैं। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट प्री टैक्स कैसे बनाते हैं मालूम है ना? देखो I one minus tax होता है आफ्टर टैक्स। प्री टैक्स बनाने के लिए इसमें डिवाइड करना पड़ेगा क्या, वन माइनस टैक्स, याद है ना ऐसा कुछ? वन माइनस टैक्स कितना है बोलो, रेट कितना आ गया, फ्रैक्शन में आएगा, आ जाने दो। Fifteen divide twenty three point zero seven zero eight percentage, ठीक है, बस two three zero eight three eight seven, तो कितना आ गए five three two seven seven six nine five zero six eight six seven eight one four zero five. मतलब ये गलत है क्या? ये सही है? हाँ, twenty three point zero eight seven ही तो करवाए तुम।
चल जाएगा, थोड़ा तो अलग आ ही गई। Five three to double seven six, हमने twenty three point zero seven से किया है। हाँ कोई भी एक से कर लो, कोई दिक्कत क्योंकि मैं तो और एक अल्टरनेटिव करवाऊँगा ना। अभी क्या आएगा? बैड डेट्स, बैड डेट्स बोलो कितना? Three eight four seven three one five six, ठीक है, बस हम दोनों को ऐड कर लीजिए। नाइन वन, ठीक है, ठीक है। अब इंक्रीमेंटल निकाल लीजिए, four two eight one seven one minus कीजिए, टू एट और उसमें टैक्स माइनस कर दीजिए फाइनल। टैक्स माइनस नहीं भी करोगे तो क्या फ़र्क पड़ा, पॉलिसी शुड बी अडॉप्टेड, पर ठीक है टैक्स, टैक्स दिया तो टैक्स माइनस कर दीजिए। One double eight four nine six five gain after tax. इसको और एक तरीके से कर सकते थे, करना ज़रूरी है तो सोच समझ के बोल रहा हूँ मैं, करना ज़रूरी ए, पहला क्या निकालना था आपने? गेन।
तो सबसे पहले क्या लिखा था आपने? सेल्स कॉपी करके बोलो सीधा सीधा। टू फाइव सिक्स, दूसरा वाला टू एट, ठीक है। इसे क्या माइनस कर रहे हैं हम लोग? वेरिएबल कॉस्ट कितना है? अठारह चालीस, seven one double zero, seven one one double zero कि सेवन वन डबल, ठीक है, दस, ठीक है। फिक्स कॉस्ट कितना है? कोई बात नहीं, बैड डेट्स तो यहीं एडजस्ट कर लेते हैं, क्या फ़र्क पड़ा। बैड डेट्स उधर करो चाहे इधर से माइनस करो, एक ही तो बात। Three eight four seven three one five six four two seven three, खत्म करो इसको। हाँ और सम, समझाऊँगा समझाऊँगा ना यार। तो यहाँ क्या जाएगा गेन? सिक्स सेवन, ठीक है। ऐसा फिगर ना एग्जाम में ये आगे seven double three four two, incremental gain five three eight six two three, minus tax यहीं एडजस्ट कर लेते हैं, thirty five percent, one double eight five one eight. ये फाइनल आंसर है क्या कि टैक्स है? टैक्स तो गेन आफ्टर टैक्स बता दो, three five zero one zero five. अब यहाँ क्या आएगा हमारा इंक्रीमेंटल कॉस्ट?
ठीक है। अब इंक्रीमेंटल कॉस्ट में वही हमारा सबसे पहले तो कॉस्ट ऑफ सेल्स, और याद रखना कि यहाँ हमको वही लेना है वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट, बैड डेट्स मत ले लेना। तो यहाँ कितना आएगा, अठारह लाख छियालीस हज़ार सेवन वन डबल ज़ीरो और two zero three one three eight one zero. A C P हमको पता है कितना कितना था, पैंतालीस और साठ। तो इसके हिसाब से हमारा क्या निकला था, एवरेज रिटर्न्स ऑलरेडी निकला हुआ है टू थ्री ज़ीरो। ठीक है, अगला वाला three three eight five six three five. फिर क्या है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अब मैं इसको आफ्टर टैक्स बिफोर टैक्स नहीं कर रहा हूँ, ज़रूरत भी नहीं है, सीधा कितना परसेंट ले रहा हूँ, पंद्रह परसेंट। फिर टैक्स का तो ऊपर हिसाब किताब हो गया। हम्म, one eight four five three four six two five eight. और तो कुछ है नहीं, बैड डेट्स को ऊपर ले लिया तो नीचे लेने की ज़रूरत नहीं है, सीधा अब क्या निकालेंगे हम लोग, इंक्रीमेंटल कॉस्ट one six one five eight seven. तो नेट निकाल लीजिए वन डबल एट, हाँ उसी के आसपास आएगा क्योंकि वो हमने वो राउंडेड ऑफ कर रखा था ना यार, फिफ्टीन पॉइंट कुछ सेवन जीरो सेवन और जीरो एट पे बहस चल रही थी, तो वो पूरी तरह से ख़त्म हो गई है। ठीक, अब बस ये पूछा गया है कि सर ये तो हम पहले भी समझ गए थे कैसे करना है, सवाल ये है कि बैड डेट्स का यहाँ क्यों किया, बैड डेट्स तो नीचे भी लिख सकते थे, टैक्स यहीं कर लेते, बैड डेट्स नीचे लिख सकते थे, उस टैक्स करना पड़ता ना यार, उसका टैक्स सेविंग्स अलग से ले, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में तो बात बन जाती, ये तो आफ्टर टैक्स है, लेकिन बैड डेट्स आफ्टर टैक्स करना पड़ता, इसलिए मैंने बैड डेट्स को ऊपर एडजस्ट किया, बाकी सब नीचे कर दिया। सर आईसीएआई जनरली टैक्स वाले क्वेश्चन में ऐसे ही करता है, इसलिए मैंने कहा था कि करना जरूरी है।
तो हर तरह से इस क्वेश्चन को समझा दिया, टैक्स वाला आएगा तो कुछ नहीं करना। अगर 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 ये प्री टैक्स देता ना भाई, फिर तो टेंशन ही खत्म, फिर तो उठाते और कर लेते। सर ब्रेक चाहिए, ब्रेक मिलेगा ना? बिल्कुल मिलेगा। चले होमवर्क दे दूँ कोश हाँ जरूरी भी है। अच्छा सुनो, ये मैनेजेबल है कि नहीं जरा सोच अगर लगेगा तो फिर यहाँ करवाऊंगा। सेल्स कितना दिया है? चालीस लाख। सेलिंग प्राइस क्या है? बीस। और वेरिएबल कॉस्ट कितना है? बारह। और फिक्स कॉस्ट कितना है? पाँच लाख। टोटल में दिया है। अ, अभी कितना पीरियड है? वन मंथ। इसको करना चाहते हैं या तो टू मंथ या तो थ्री मंथ, ठीक है। और ये दिया है, बोले अभी सेल्स बढ़ जाएगा दस परसेंट से और तीस परसेंट से। ज़्यादा एक्स्ट्रा दिमाग कैसे सोचते हैं, जो दस से बढ़ा रहे हैं ना, यहाँ जो आएगा उसको और तीस से बढ़ा दोगे, तो ऐसा मत करना, ठीक। चलो सोचा ही नहीं तो अच्छी बात है। यहाँ कितना है? वन परसेंट, यहाँ कितना है? टू परसेंट, यहाँ कितना है? पाँच परसेंट। फिक्स कॉस्ट बढ़ जाएगा कितने से? पचहत्तर हजार से। अगर सेल्स बढ़ेगा तीस परसेंट से, तो इस बार फिक्स कॉस्ट में चेंज होगा कि नहीं होगा? यहाँ कितना आएगा? पांच लाख, यहाँ भी पांच लाख और यहाँ पांच लाख पचहत्तर हजार, ठीक है। प्री टैक्स रिटर्न तो वही तो चाहिए था भाई, ट्वेंटी परसेंट। मतलब सर हम टैक्स उसके बाद प्री टैक्स ही दिया है तो टैक्स माइनस करेंगे कि नहीं? टैक्स का रेट ही नहीं दिया है, क्यों बेकार में टाइम पास करें। अभी तक जितने क्वेश्चन कर रहे थे सब प्री टैक्स थे, लिखा भी रहता था, हम आग बंद कर लेते थे, हम देखते भी नहीं थे क्या करना है यार। अब देखोगे ना तो अब समझ आएगा, हाँ यार प्री टैक्स ही चाहिए था। बताइए कौन सा अच्छा है। तो ये होमवर्क क्वेश्चन नंबर, हाँ लास्ट वाले अल्टर, उसमें लिखा हुआ है ऐसा, उसमें लिखा हुआ है कि अगर सेल्स बीस परसेंट से बढ़ेगा, हाँ ऐसा।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, हाँ एक बार देख तो लेते हैं क्वेश्चन। सेल्स कितना है? 225 लाख, और ईटीआर कितना दिया है? 5। बैड डेट्स कितना दिया है? 7.5 लाख। रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना दिया है? 20%। वेरिएबल कॉस्ट कितना है? 60%। फिक्स कॉस्ट 0, नहीं फिक्स दिया है क्या? नहीं दिया। क्रेडिट सेल्स दिया 225 तो दिया, 275 350, डीटीआर दिया हुआ है, बैड डेट्स दिया हुआ है, बस खत्म हो गया। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन तो देखा है। होमवर्क, होमवर्क ब्रेक है जी, ठीक। और एक टाइम सेट कर लेते हैं और टाइम के हिसाब से तो समझ में भी आ जाएगा कि कितना क्या है। क्वेश्चन नंबर 67, अ, काम काम की चीज़ बोलूँ तो यहाँ लिखा है कि अभी कितना मंथ का पीरियड है, 1 मंथ। कंट्रीब्यूशन कितना है, मतलब क्या कहना चाहता है, 60। It can raise additional fund of at a cost of 20% per annum, मतलब अपॉर्चुनिटी को ये कैसे पहचान कैसे लेते हो यार, ठीक है। आगे लिखा तो marketing manager of company has given the following. Sir सुनो ना, परसेंटेज लिखा ये तो नहीं है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तो ये कुछ समझ में नहीं आ रहा तो यही होगा। अब सेल्स दिया है, साफ साफ दिया है 200 लाख, 210, 220, 250। क्रेडिट पीरियड भी 1 मंथ, 1.5, 2 एंड 3, और बैड डेट्स भी दिया है 2, 2.5, 3 और 5, और कॉस्ट ऑफ क्रेडिट एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब ये कलेक्शन एक्सपेंसेस टाइप का है। उधार बेचोगे तो मैनेजमेंट के लिए तो कोई तो चाहिए। अच्छा सर ऐसा है क्या? हाँ, 1.2, 1 पॉइंट, क्या रुपीज एंड लैक्स में करोगे? हाँ। आगे क्या लिखा है, you are required to advise the company. और क्या ये आईसीएआई का क्वेश्चन है? यस। आप बनाने जा रहे हो, मैक्स टू मैक्स 9 मिनट का टाइम होता है, 1 मिनट पढ़ने में गया, 8 मिनट लैक्स में है।
फाइनल आंसर है वन पॉइंट, अभी और देख लेते हैं एक बार, यही है ना। अब दोनों बैड डेट्स भूल गए, ठीक है। 1.5, 2.7, 4.2। <laughs> आ गया 1.5 नहीं आया। क्वेश्चन नंबर 59, मीशा लिमिटेड अभी कितना पीरियड है? 30। सेल्स कितना है? 6 करोड़। एसीपी कितना है? 45। हमारे लिए काम का कौन सा? 45। हमारे लिए 30 दिन काम का नहीं होगा। नेट 30 लिखा है पर हमको एसीपी चाहिए। अब यार डिमांड की 60 दिन करना चाहते हो, ठीक है, डिमांड बढ़ाना चाहते हो उसकी जगह 60 दिन करना चाहते हो, नेट उसकी वजह से सेल्स कितने परसेंट से बढ़ जाएगा? 15%। और एसीपी कितना हो जाएगा? 75। 45 से कितना हो जाएगा? 75। With no difference in payment habit between old and new customer. Sir ये क्या चक्कर है? Old and new customer. हाँ, मतलब वो ये कहना <laughs> चाहता है कि देखो कभी-कभी हम क्या कहता है कि पुराने कस्टमर को तो 30 दिन के लिए ही देंगे, उनका एसीपी 45 का 45 रहेगा, पर जो न्यू कस्टमर है, जो न्यू सेल्स है, अभी सेल्स जितना भी बढ़ रहा है वो सिर्फ न्यू कस्टमर के लिए होता है। तो बोला ऐसा कुछ नहीं भैया, जैसा करते आ रहे हो वैसे ही करो, वो कहता है। तो सर लिखा क्यों है इसको, काट दे क्या? हाँ, कोई काम का नहीं है। वेरिएबल कॉस्ट कितना है? 0.80 for every 1 rupees of sales. सीधी बात बोलो, 80%। रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न कितना है? 20%। होमवर्क।
Question number 59, question number 59 homework, 59 ही था ना। क्वेश्चन नंबर 68 आईसीएआई का, और ये करने का बनता है हम। क्वेश्चन अच्छा हो तभी इतना ठीक है। एक बार पढ़ते क्वेश्चन कितना संभाल सकते हैं। क्वेश्चन बहुत बड़ा दिख रहा है, आप भी जानते हो। सेल्स कितना है भाई? 12 लाख, काम की चीज। और अभी टर्म दे रखा है one by ten net forty five, समझ गए हो ना ये। और एसीपी कितना है? 30 दिन। बैड डेट्स कितना है? और आप सेल्स बढ़ाना चाहते हो तो इसकी वजह से आप क्या करना चाहते हो? Two by ten net forty five, और इसकी वजह से सेल्स बढ़ गए कितने से? ऑफ एग्जिस्टिंग सेल्स बताओ कि 12 लाख का 1/3 से बढ़ाओ, बैड डेट्स कितना बढ़ेगा? 2% हो जाएगा। इसकी वजह से एसीपी कितना हो जाएगा? 20 days, decline to 20 days. Contribution to sales ratio कितना? 22%, variable cost 78%, opportunity cost 15% pre tax. ओहो मजा आएगा इस क्वेश्चन में तो, क्योंकि टैक्स रेट भी दिया। अब देखना चाहता हूँ कैसे संभालोगे इसको, ठीक है, प्री टैक्स दिया। आगे लिखा 80% of customer in term of sales revenue are expected to avail cash discount under existing and new policy. दोनों में कितने परसेंट लोग? 50 और 80। एग्जिस्टिंग में कितना? 50 और 80 हो गया न्यू में डिस्काउंट। बताइए कंपनी पॉलिसी चेंज करेगी, बस टैक्स का ही है। एक डर है कि यार हमसे कॉपी में बनाएँगे गलत हो गया तो, अगर वो डर आपके लिए ख़त्म हो चुका है तो आप कर सकते हो क्वेश्चन, और कर, कर लो कि एक बार कोशिश तो करो। टैक्स का कहीं ना कहीं चिपकाओ, कुछ भी करो, तो डिस्काउंट ऊपर ले लेते हो, जैसे बैड डेट्स आपने लिया था तो कर सकते हो। प्री टैक्स दिया है तो सीधा लास्ट में जाके टैक्स माइनस करो, और इसमें दिया है सीधा लास्ट में कर दें, हाँ हाँ फर्स्ट वाले के तरीके से कर। ठीक है, करने जा रहा हूँ मैं, टाइम, टाइम के बिना तो क्या, एक मिनट बात करने में चला गया। और ख़ास बात है कि इस बार मेरे पास आंसर है।
प्रॉपर फॉर्मेट में करना है। हाँ, 38990 लिख रहा है पर मेरी राइटिंग समझ में आएगी नहीं, ऐसा बोल। 38990 फाइनल आंसर। ये ऑलरेडी होमवर्क दे चुका हूँ मैं, ये होमवर्क दे चुका हूँ। क्वेश्चन नंबर 78 पढ़ेंगे, पता तो लगे कि यार हमको समझ में आ भी रहा है कि नहीं आ रहा। <clears throat> लिखा डेल्टा लिमिटेड, ठीक है, no cash discount, it is considering a 2% discount for payment within 10 days. इस बार तो बताया उसने। तो करंट एवरेज कलेक्शन पीरियड कितना है? 30 डेज। सेल्स 10,000 यूनिट्स है, सेलिंग प्राइस है 100, वेरिएबल कॉस्ट है 50, फिक्स कॉस्ट कितना है? 2 लाख, और जो चेंज नहीं होगा। और सेल्स वॉल्यूम एक्सपेक्टेड, मतलब मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, कोई समझाएगा मुझे कि ऊपर मैंने 10,000 यूनिट्स पढ़ा था, अभी कितना लिखा है, मतलब 12,000 हो जाएगा ऐसा बोल रहा है क्या? 12,000 यूनिट्स होगा तब ठीक। Cash discount <laughs> resulted increase sales कितना हो जाएगा मेरे? 11,000। तो फिक्स कॉस्ट में तो कोई चेंज नहीं होगा, है ना। फिक्स कॉस्ट कितना है? 2 लाख का 2 लाख रहेगा। इसकी वजह से एसीपी कितना हो जाएगा? 20 दिन। और ये एक चीज है, increase in working capital requirement, working capital बढ़ जाएगा कितना? 20,000। डेटर्स के अलावा भी स्टॉक का भी बढ़ जाता है। जनरली डेटर्स बढ़ता है ना हमारा, तो डेटर्स पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकलता है, पर यार आपका सेल्स बढ़ने की वजह से स्टॉक, कैश बैलेंस ये भी तो बढ़ रहा है, तो आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इस पे भी निकालना पड़ेगा। ठीक, जैसे डेटर्स निकाला, एवरेज डेटर्स मान लो 1 लाख आया, उसमें क्या ऐड कर देंगे? वर्किंग कैपिटल, और कितना? 20,000। तो टोटल अब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकलेगा ना वो 1,20,000 पे, क्योंकि ये भी आपका एक्स्ट्रा लग रहा है। सेल्स बढ़ने की वजह से क्या स्टॉक बढ़ता है? ज-, ज्यादा मेंटेन करना पड़ता है ना, डेटर्स अलग बात है, पर उसकी वजह से भी बहुत जगह इफेक्ट पड़ता है। तो इसमें एक ये नया पॉइंट है, Assume that 50% of total sales will be on cash discount and 20% is required rate of return on investment. Should the proposed, uh, discount be offered? मतलब हमको अवेल करना चाहिए और डिस्काउंट पॉलिसी एक्सेप्ट, uh, अडॉप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ऐसा पूछ बन सकता है क्वेश्चन।
जैसे हम लोग एवरेज रेटस निकालते हैं, ठीक, उसमें और ऐड कर देंगे हमारा Working Capital. तो अब ये टोटल कितने पे निकलेगा हमारा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट? एक लाख बीस हजार। मान लो ये एक लाख है तो बीस हजार और ऐड कर देंगे। प्रपोज में होगा, प्रेजेंट में तो बस एवरेज रेटस होगा। हाँ जी, इलेवन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड। क्या करें, बनाएँ कि होमवर्क ले लें? चलो बना लेते हैं बस। हर एक क्वेश्चन एक अलग-अलग टाइप का कर ही लेते कॉपी में ज़्यादा अच्छा। तो सर आप प्लीज़ बैठ जाइए, thank you. Final answer है three A net incremental gain. पहला एग्जिस्टिंग पॉलिसी नो डिस्काउंट, ठीक। दूसरे में आएगा बेटे पहले फिफ्टी परसेंट करना, उसका टू परसेंट। लिखोगे एग्जाम पर, क्योंकि आगे के क्वेश्चन के बनाने की स्थिति में नहीं हो। प्रेजेंट अब प्रपोज्ड डिस्काउंट पहले था ही नहीं, ठीक। और हमारा दिल कर रहा है कि चलो ना यार, लोग अगर जल्दी पेमेंट करेंगे तो दो परसेंट दे देंगे, उसकी वजह से जो है हमारा पैसा जल्दी रिलीज हो जाएगा। मतलब एसीपी क्या होगा, कम की ज़्यादा कम हो जाएगा। एसीपी पहले था फोर्टी फाइव डेज, और अभी कम हो जाएगा तो अब हो जाएगा थर्टी डेज। क्यों? क्योंकि डिस्काउंट की वजह से। सेल्स पहले का कितना था? आठ लाख, अभी कितना? जो भी बोल दो, मैं आठ ही लिख देता हूँ, ठीक, खुश। ये ये नहीं दिख रहा पैसा बच रहा ना आपका पंद्रह दिन, मतलब इसकी कोई इज्जत नहीं है। वो जो पैसा आपका पैंतालीस दिनों के लिए ब्लॉक होता था वो तीस दिन के लिए हो रहा था, आपका पंद्रह दिन का इंटरेस्ट बचेगा। अब वो देख लेना आपको, आप कैसे, अब मैं वही तो पूछने वाला हूँ ना आपसे। वेरिएबल कॉस्ट सत्तर percent, opportunity cost twenty five percent, whether new policy, new discount policy बोलना चाहिए, discount policy should be accepted. मान लो कि मैं हूँ ही नहीं और क्वेश्चन आ गया ऐसा, रिटर्न में बताओ, रिटर्न में, रिटर्न, रिटर्न में चाहिए मुझे, मैं हूँ ही नहीं, मुझे सिर्फ आंसर चाहिए। क्या आ रहा है? गेन आ रहा है कि कॉस्ट? बस बस थोड़ा से आपके आंसर में थोड़ा सेंस था, हाँ की जगह नहीं बोलना था बस।
नेट इंक्रीमेंटल गेन, हाँ लिख लो, एक अल्टरनेटिव भी तो होना चाहिए हमारे पास। पहले क्या निकालते हैं हम लोग? इंक्रीमेंटल गेन। अब यार फायदा क्या है, प्रपोज अगर इस पॉलिसी को अडॉप्ट करते हैं तो फायदा क्या है सर? पैसा बच रहा है, इंटरेस्ट बचेगा कितने दिन का? पंद्रह दिन का। अगर सेल्स, अ, वेरिएबल कॉस्ट नहीं दिया होता तो हम सेल्स पे निकाल लेते, पर वेरि-, वेरिएबल कॉस्ट दिया तो कॉस्ट ऑफ सेल्स पे निकालोगे। इट मीन्स मैं ऐसे इसको ऐसे लिख सकता हूँ, सेविंग्स इन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, मानते हो ना आप? कितना है? आठ लाख का कितना परसेंट? सत्तर परसेंट, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट पे लगना है। ये तो बात समझ में आ रही है। और इसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितना परसेंट? ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये आ गया इंटरेस्ट से। और कितने दिन का बचा रहा है? पंद्रह दिन। तो पंद्रह डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी कितना? फाइव एट थ्री थ्री अब जाएगा। पर इसकी वजह से इंक्रीमेंटल कॉस्ट डिस्काउंट देना पड़ेगा। डिस्काउंट कितना था? आठ लाख का दो परसेंट कितना? सोलह हजार। तो यार ये तो कॉस्ट ज़्यादा आ गया। बोलो कितने से ज़्यादा आ गया बताओ? वन जीरो। तो ये तो सर लॉस है। तो propose policy should not be accepted. Note कर लो। हम्म। आप कैसे क्या डिजाइन बना कर किए हो क्या?
आ, अगर आ, क्या ये क्वेश्चन आपसे बन सकता था अगर हम ऐसे नहीं करते तो? यस, पर बेटे क्वेश्चन में आपको वेरिएबल कॉस्ट भी नहीं दिया है, मान लो कैसे करते? हाँ ये तो आठ लाख पे निकाल लेते, उधर स्टार्ट करते आ, हमारा वाला तरीका फॉर्मेट से। सबसे पहले लिखते इंक्रीमेंटल गेन, फिर लिखता सेल्स, हाँ ऐसा कर लेंगे, ठीक है। आ जाओ, ये वाला तो अभी ये वाला कर दो। Question number forty eight, question number forty eight बनाना है, बनाना है भाई, ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, आई सी आई बहुत, एक बनाएँगे बाकी फिर हमको समझ में आ जाएगा। Question number forty eight, sales कितना है? तीस लाख, और अभी ए सी पी कितना है? फिफ्टी डेज, बैड डेट्स कितना है? पाँच परसेंट, और एक्सपेंडिचर कितना है? तीस हज़ार, और कलेक्शन एक्सपेंसेस है तीस हज़ार। पहला अल्टरनेटिव, दूसरा अल्टरनेटिव, पचास से कितना कर दिया जाए? चालीस कम कर रहा है, उसकी वजह से आपका ब्याज बचेगा कितने दिन का? दस दिन का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, और अगर तीस हो गया तो बीस दिन का इंटरेस्ट बचेगा, तो एक सेविंग्स हो गया, savings in interest. Bad debts पहले कितना था, अभी कितना हो जाएगा? चार, तो एक परसेंट ये बचेगा, और यहाँ दो परसेंट। पर आपने लड़के पहुँचाए होगे घर घर कि पैसा वसूल करो, पैसा वसूल करो, तो कलेक्शन एक्सपेंसेस बढ़ जाएगा। पहले कितना था? तीस से कितना हो जाएगा? साठ, और तीस से क्या हो जाएगा? पंचानवे। तो अब आपको क्या बताना है? अब यार सोचते क्या कॉस्ट लग रहा है, क्या सेविंग्स हो रहा है। सेल्स तो अलग कुछ दिया ही नहीं है, तो हमारा सेविंग्स में क्या क्या होगा? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और बैड डेट्स है ना, और कॉस्ट में क्या लगेगा? कलेक्शन एक्सपेंस बनाते हैं। कितने कॉलम बनेंगे?
ये बनेगा पर्टिकुलर, अल्टरनेटिव वन, अल्टरनेटिव टू, खत्म। प्रेजेंट वाला उड़ा दिया हमने। ये देखो ना यार, प्रेजेंट वाला हमने जो अभी किया था, ये वाला सीधा डिफरेंस ले लिया था ना हमने, डिफरेंस ही तो लेना है हमको। ये कब करोगे? जब सेल्स ऐसे क्वेश्चन आते हैं पाँच नंबर के। तो incremental gain, savings in opportunity cost, variable दिया नहीं तो सेल्स पे ही लेना पड़ेगा। तो कितने दिन का बचाओगे? दस दिन का। कैसे निकलेगा भाई? तीस लाख। मैं वर्किंग दिखा रहा हूँ मैं, लैक्स में कर रहे हो क्या? जीरो जीरो लगा के, है ना? तीस लाख इंटू, बोलो ना यार, दस परसेंट इंटू कितने दिन का? टेन डिवाइडेड बाय तीन सौ साठ। दस दिन का ब्याज बच रहा है आपका एट थ्री थ्री थ्री, बस इतना ही, केवल एक थ्री। और तीस लाख का ten percent into twenty divided by three sixty seven. और क्या बोला था आपने? सेविंग्स इन बैड डेट्स कितना परसेंट? एक परसेंट। तीस लाख का एक परसेंट तीस हजार, और तीस लाख का दो परसेंट साठ हजार। इंक्रीमेंटल गेन को ऐड कर लेते हैं सर, माइनस ही तो करना, तो यहीं निपटा देते, खत्म का।
बाद में करो सर बोल, यहाँ प्यार से कर लेते। हाँ यहाँ कर सकते थे। तीस हजार प्लस एट, इसके लिए कैलकुलेटर चाहिए। एट बोल भी दिया कर, थ्री एट थ्री थ्री, ठीक। और इधर कितना आ गया? ठीक, औसम। क्या क्या अब आज क्या जाएगा? Incremental cost, increase in collection expenses, यहाँ कितने से बढ़ा है? पैंसठ हजार। तो बस ये तो इतना ही है, इसको भी ऐड कर लो। <laughs> यहाँ कुछ नहीं दिया, दिया होता तो और ऐड कर देते। चलो लेस करके बता दो। Net incremental gain one one eight three three three, policy two इस बाय टू, खत्म, लिख लीजिए। ये वाला ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन है सर। हाँ कुछ ये ए और ये बी, ये कहना चाहता है कि सर क्लास ओवर करो, ठीक समझ रहा हूँ। अब दिमाग चलना बंद हो रहा है। ओके, क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है? हाँ सेम है सर। कितना? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, ऐसा बोल, आपको मजा आता है होमवर्क लिखने में मोबाइल में, है ना? होमवर्क बिल्कुल सही, होमवर्क होमवर्क सिक्सटी टू, सिक्सटी नाइन तो वैसे ही करवा दिया।
चलो छोटा वाला देखते हैं। <laughs> कुछ है नहीं, सिंपल है ये। क्वेश्चन के बाद क्लास ओवर। लास्ट क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन है, ज्यादा टेंशन मतलब एक मैं बताऊंगा, बाकी आप कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 49, लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, देखते हैं। As a part of strategy to increase sales and profit, sales manager of company proposes to sell goods to group of new customer. अब यहाँ बात बोले पुराना भूलो भैया, ऐसा है कि हम नए कस्टमर को उधार देना चाहते हैं। क्या लग रहा है कि कितने परसेंट पैसा डूब सकता है? 10%। पिछली बैच के बच्चे बोल रहे थे उधारी मत दो। <laughs> आपको लग रहा है कि 10% पैसा डूब जाएगा? आपको तो ऐसा नहीं लग रहा है ना? <laughs> आप तो सीए साहब हो, डिसाइड तो आपको करना। एक्चुअली यार हर बार एक नया ग्रुप रहता है, हमको ये नहीं मालूम कि इस ग्रुप में से कौन-कौन डुबाएगा, ये तो हमको पता लग ही नहीं सकता ना। इसी वजह से आप ये नहीं बोल सकते एक पर्टिकुलर पर्सन अगर डुबाता तो समझ में भी आता, चलो उसको उधार नहीं देंगे, पर ऐसे में तो बैच ही बंद करना पड़ेगा मुझको, मतलब, <laughs> मतलब सामान बेचना बंद करना। आगे चलते हैं। आगे लिखा है this group would require one and half month credit, मतलब कितना, 1.5 मंथ। इसकी वजह से सेल्स कितना बढ़ जाएगा, 1 लाख। तो जो नए कस्टमर है उसको 1 लाख रुपए का माल बेचा जाता है, ठीक है। और प्रोडक्शन एंड सेलिंग एक्सपेंसेस कितना आता है, 80% ऑफ सेल्स, मतलब ये वेरिएबल कॉस्ट मान लो, वेरिएबल और फिक्स मान के चलो। इनकम टैक्स का रेट कितना है, 50%, और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना है, 25%। और क्या दिया है, आफ्टर टैक्स। अब आफ्टर टैक्स दिया है ना, बताइए, अ, प्रपोजल एक्सेप्ट करें, कुछ पुराना है नहीं है, तो सुनो हम देखेंगे प्रॉफिट होगा कि नहीं। सबसे पहले सेल्स जाएगा कितना, 1 लाख, इंक्रीमेंटल है वो तो। सेल्स में से क्या माइनस कर देंगे, वेरिएबल कॉस्ट 80,000, और माइनस क्या कर देंगे मालूम है, बैड डेट्स इधर ही माइनस करेंगे, याद करो मैंने करवाया था, बैड डेट्स इधर ही माइनस कर देंगे। फिर आ जाएगा इंक्रीमेंटल कॉस्ट, मतलब उधर टैक्स वैक्स कर देंगे, फिर आ जाएगा इंक्रीमेंटल कॉस्ट, इंक्रीमेंटल कॉस्ट में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ले लेंगे, देख लेंगे कि हमारा फायदा हो रहा है कि नहीं, बस इतनी सी बात। चलो करेगा। आ, ये जो भी है ना, ये 1 लाख रुपए का जो सेल्स है ना, वो इंक्रीमेंटल सेल्स, वहीं से हम प्रॉफिट निकाल लेंगे। कंपैरिजन के लिए पुराना कुछ नहीं दिया है तो हमें, हाँ बस चलो खत्म कर रहे हैं हम।
तो सबसे पहले क्या लिखे, कॉस्ट नहीं गेन, आप इसको इंक्रीमेंटल गेन बोल सकते हो क्योंकि इंक्रीज इन सेल्स। पहले क्या लिखा जाए, सेल्स कितना, एक लाख माइनस वेरिएबल कॉस्ट या फिक्स कॉस्ट जो भी बोल दो, कितना, अस्सी परसेंट, अस्सी हज़ार, तो ये कितना आ गया, बीस हज़ार। अच्छा बैड डेट यहीं से माइनस करना था, <laughs> काटूँगी नहीं सर, <laughs> माइनस बैड डेट दस हजार, एक लाख का दस परसेंट, दस हजार, ठीक है। अभी दस हजार लिख देते हैं। ये आ गया गेन, पर ये कौन सा है, बिफोर टैक्स, ये पीबीटी भी लिख दो, क्या फर्क, माइनस क्या कर दोगे, टैक्स का रेट कितना है, फिफ्टी परसेंट, पाँच हज़ार, तो यहाँ कितना जाएगा, पाँच हज़ार, दैट्स इट। अब क्या जाएगा हमारा, कॉस्ट आ जाएगा। सबसे पहले हमारा क्या लिखते थे यहाँ, यो कॉस्ट ऑफ सेल्स है ना, कॉस्ट ऑफ कितना था यार, अस्सी हज़ार, A C P one point five months, average debtors ten thousand, opportunity cost कितना परसेंट, आफ्टर टैक्स है ये तो टेंशन ही नहीं है। तो कितना जाएगा, पच्चीस सौ, तो बस उसमें से माइनस कर दो, तो यहाँ क्या जाएगा, नेट इंक्रीमेंटल गेन पच्चीस सौ। क्या प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? यस, लिख लो, प्रपोजल शुड बी एक्सेप्टेड।
अब कुछ कहना चाहता हूँ, बस वो समझ लो। अगर अभी पैसा डूब कितना रहा? दस हजार, तो भी क्या हम प्रपोज, ये जो पॉलिसी एक्सेप्ट कर लेंगे? यस, तो भी हमें फायदा है। कितने का फायदा? पच्चीस सौ। यहाँ तक ठीक है। It means sir अभी भी हमें पच्चीस सौ का फायदा। हम मैक्सिमम कितने रुपए तक बैड डेट्स सहन करने की स्थिति है? बिल्कुल ध्यान से समझना मैं क्या कह रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि ना हो गेन, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितना जा रहा है? पच्चीस सौ। तो इधर भी मेरा पच्चीस सौ का फायदा हो जाए तो भी चलेगा। मेरा कॉस्ट कितना लग रहा है? पच्चीस सौ। तो इधर भी जो गेन हो रहा है वो कितने रुपए तक एक्सेप्टेबल है? पच्चीस सौ। मैं कितना, मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं कितने रुपए तक का बैड डेट्स एक्सेप्ट करने की स्थिति में हूँ? निकल सकता है क्या? कॉस्ट कितना लग रहा है? पच्चीस सौ। गेन भी कितना चाहिए मुझे को? कम से कम पच्चीस सौ। तो यहाँ क्या लिखूं? पच्चीस सौ। आगे मुझे बैड डेट्स का अमाउंट चाहिए पच्चीस सौ गेन पर। इधर ऊपर क्या आएगा यार? यहाँ पाँच हजार, ये पच्चीस सौ, तो यहाँ कितना जाएगा? पाँच हजार। ये कैसे निकाला पाँच हजार?
ये भी आफ्टर टैक्स।
मतलब पच्चीस सौ डिवाइडेड बाई फिफ्टी परसेंट ना यार, ये आ गया पाँच हजार। पाँच हजार ये है, हाँ, और बीस हजार तो ये रहेगा रहेगा, ठीक है। तो बोलो कितने रुपए तक का एक्सेप्ट है? पंद्रह हजार। परसेंटेज में बोलो पंद्रह परसेंट। क्या पंद्रह परसेंट तक डिफॉल्ट में एक्सेप्ट कर सकता हूँ? यस। अगर ये पच्चीस परसेंट नहीं होता, ये तीस परसेंट होता तो बोलो, अगर ये तीस परसेंट होता तो यहाँ कितना लगता कॉस्ट? तीन। तो ऊपर भी कितना चाहिए? तीन। बैक कैलकुलेशन में बोलो कितना है? तीन। तो यहाँ कितना आ गया? छह। बीस में से छह गए तो कितना? चौदह। चौदह को फोर्टीन परसेंट। वही पूछा अगला point, compute the degree. Degree का मतलब होता है percentage of bad debts the company should willing, willing to assume if the required return after tax. अगर थर्टी परसेंट हो तो कितना परसेंटेज ऑफ बैड डेट्स हम एक्सेप्ट कर सकते हैं? नहीं, ये अभी फॉर्मूला बनाना पड़ेगा उसका। आपको पता है मैंने जानबूझ के ये पहले लाइन क्लोज किया था, अगर मैं यही माइनस कर देता तो खेल खत्म हो जाता, फिर वो समझ में नहीं आता। अब समझ में आ जाएगा आपको, ठीक। अच्छा सर ये बात है, हाँ मैं वैसे भी नहीं मिटाता। चले बनाए, फॉर्मूला बनाना पड़ेगा। आ, बीस हजार अब क्या करें, <laughs> बनाओ ना यार। बीस हजार के बाद क्या आ माइनस एक्स, तो ये आ गया। और after tax one minus tax बना कर देख, बीस हजार माइनस एक्स, तो ये आ गया gain after tax, gain before tax. और इसको क्या करते हैं, one minus tax is equal to जो भी आएगा तीन हजार। ये तीन हजार वगैरह कैसे निकल रहा है? हाँ तीस परसेंट निकाल के कर लेंगे, तो एक्स आते जाएगा और हम परसेंटेज निकालते जाएँगे। ठीक है, चलो तो आओ पहला करें। पहले में आपको कितना लेना है, अगर require rate of return thirty percent. First आप रिटर्न कितना चाहते हो, thirty percent. It means opportunity cost कितना आएगा, तीन हजार। हमारा कंट्रीब्यूशन कितना है, बीस हजार। बीस हजार माइनस एक्स और one minus point five zero equal to तीन हजार। तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया, फोर्टीन थाउजेंड। तो percentage fourteen thousand divided by one two hundred forty. दूसरा करो, दूसरे में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितना है, चालीस परसेंट। हम्म, बारह परसेंट। दूसरा कितना आ रहा है, बारह। तीसरे पे कितना आ रहा है, आठ परसेंट। क्वेश्चन अच्छा था, सेकंड वाला पार्ट ज़्यादा अच्छा था।
सर अगर हम इसको प्री टैक्स करके करते तो वाओ, फिर तो फिर लास्ट में तो बड़ी दिक्कत होती, समझ में नहीं आ रहा कैसे करना है। <laughs> आठ परसेंट होमवर्क फिफ्टी सेवन, नहीं होमवर्क नहीं है, सेम है, फिफ्टी सेवन कट करो, सेम क्वेश्चन। सिक्सटी वन होमवर्क। इसमें ना देखो क्वेश्चन ऐसा आता है एक्चुअली, वो दो तीन नहीं पूछेगा, बस एक ही पूछेगा। इसमें तो बस ये पूछा कि एक्सेप्ट करे कि नहीं करे, तो, तो सिंपल वाला क्वेश्चन हो गया, खत्म। तो क्लास ओवर। और कल फैक्टरिंग पढ़ेंगे, फैक्टरिंग, और इसके एक दो क्वेश्चन बाकी वो करेंगे।